नमस्कार, मैं हूँ गरिमा, स्वागत है आपका 9 Bharat Samachar में। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से।
सुनीता विलियम्स और अन्य अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री आईएसएस पर रूसी उपग्रह टूटने के कारण शरण लेने को मजबूर। मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे पर गलत दिशा से कार घुसी, भयानक हादसे में सात की मौत। कर्नाटक में सीबीएसई और आईसीएसई स्कूलों को अब कन्नड़ा को प्रथम या द्वितीय भाषा के रूप में शिक्षा देने की आवश्यकता है। तेलंगाना में स्कूल बस पलटी, कार दुर्घटना में छह घायल। हैदराबाद के पास ग्लास फैक्ट्री में विस्फोट से कम से कम पाँच की मौत, कई घायल।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready made, textiles, stitching.
एक रूसी स्वामित्व वाले सेवानिवृत्त उपग्रह के अंतरिक्ष स्टेशन के पास टूटने के बाद कई आईएसएस अंतरिक्ष यात्री खतरे में आ गए। यूएस स्पेस कमांड ने इस खबर की पुष्टि की है। उपग्रह 26 जून बुधवार को निम्न पृथ्वी कक्षा में टूट गया, जिससे सौ से ज्यादा ट्रैक करने वाले योग्य मलबा टूटते पीछे छूट गया। यूएस स्पेस कमांड ने सूचित किया है। इस खतरनाक घटना ने अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय स्टेशन पर सवार अंतरिक्ष यात्रियों को आपातकालीन शरण लेने पर मजबूर कर दिया। नासा के स्पेस स्टेशन कार्यालय के अनुसार जब रूसी पृथ्वी अवलोकन उपग्रह आईएसएस के पास एक कक्षा में टूट गया तो अमेरिकी अंतरिक्ष यात्रियों को लगभग एक घंटे तक अपनी अंतरिक्ष यान में शरण लेने के लिए निर्देशित किया गया। मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे या समृद्धि महामार्ग पर दो कार्स के बीच हुई भीषण टक्कर में कम से कम सात लोगों की मौत हो गई और चार लोग घायल हो गए हैं। यह हादसा कल रात जलना जिले के समृद्धि हाईवे पर कदवांची गांव के पास हुई, मुंबई से करीब 400 किलोमीटर दूर। हादसा रात को करीब 11 बजे हुआ जब एक स्विफ्ट डिजायर ने रिफ्यूलिंग के बाद गलत दिशा से हाईवे में प्रवेश किया और नागपुर से मुंबई जा रही आर्टिगा कार से टकरा गई। टक्कर इतनी भीषण थी कि आर्टिगा हवा में उछल गई और हाईवे के किनारे बैरिकेड पर जा गिरी, जबकि यात्री वाहन से निकलकर सड़क पर जा गिरे। दूसरी कार एक धातु के ढेर में तब्दील हो गई। सात लोगों की मौके पर मौत हो गई और दृश्य में उनके खून से सने शव हाईवे पर पड़े दिखे। नीट पेपर लीक मामले में ओएसएस स्कूल के प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल को कोर्ट ने पाँच दिनों की सीबीआई हिरासत में भेज दिया है। सीबीआई ने स्कूल के प्रिंसिपल डॉक्टर एहसान उल हक और स्कूल के वाइस प्रिंसिपल इम्तियाज को शुक्रवार को गिरफ्तार किया था। इनके साथ ही एक पत्रकार को भी गिरफ्तार करके सीबीआई तीनों को हाजिराबाग से पटना लेकर पहुंची और कोर्ट में पेश किया। यहां कोर्ट में पेशी के बाद कोर्ट ने प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल को सीबीआई हिरासत में भेज दिया।
इस दौरान सीबीआई ने प्रिंसिपल एहसान उल हक के साथ दो पत्रकारों का कनेक्शन को ट्रैक किया। पत्रकार और प्रिंसिपल के बीच पेपर लीक और नीट परीक्षा के दौरान लगातार बातचीत होती रही। एहसान उल हक के कॉल डिटेल्स के आधार पर पत्रकार को सीबीआई ने पूछताछ के लिए बुलाया था। ओएसिस स्कूल के प्रिंसिपल एहसान उल हक सीबीएसई के सिटी कोऑर्डिनेटर भी हैं। उनके पास चार जिले हाजिराबाग, चतरा, कोडरमा और रामगढ़ के सेंटर आते हैं, जहां सीबीएसई कई एग्जाम कंडक्ट कराती है। इस मामले में वाइस प्रिंसिपल के रोल का भी खुलासा हुआ। हरियाणा के सोनीपत में बदमाश बेखौफ नजर आ रहे हैं। नेशनल हाईवे चौवालीस पर कुंडली थाना इलाके में एचडीएफसी बैंक की ब्रांच के बाहर खड़ी कैश वैन से लुटेरों ने 38 लाख रुपए लूटे। दिन दहाड़े कैश वैन रॉबरी से पूरे इलाके में सनसनी फैल गई है। यहाँ बाइक सवार दो बदमाशों ने कैश वैन के गनमैन को गोली मारी और कैश वैन में रखा कैश लूट ले गए। बैंक में मौजूद गनमैन ने बदमाशों का पीछा किया और बाइक सवार बदमाश को गोली मार दी। लूट के दौरान हुई फायरिंग में घायल गनमैन को इलाज के लिए दिल्ली के राजा हरिश्चंद्र अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। लूट की सीसीटीवी की तस्वीरों को गौर से देखा जाए। तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसे दो बदमाश एक बॉक्स को बाइक पर रखकर फरार हो रहे हैं। लुटेरों के पीछे पीछे गनमैन अपना हथियार लेके दौड़ता है। इस घटना में मानेश्वर नाम के गनमैन को गोली भी मारी गई। जवाबी कार्रवाई में एक बदमाश को भी गोली लगी है। हरिद्वार के पतंजलि रिसर्च सेंटर के बाहर से मिली एक नाबालिग लड़की की लाश। लड़की की गैंगरेप के बाद हत्या की गई थी, मगर इस मामले में हरिद्वार पुलिस ने 48 घंटे के भीतर केस को सुलझाने का दावा करते हुए जो ताज़ा सनसनीखेज खुलासा किया है, उसने इस मामले को और भी ज़्यादा संगीन बना दिया है। इस मामले में जिस पूर्व बीजेपी नेता आदित्य राज सैनी और उसके साथियों का नाम सामने आया है, वो तो फरार हैं, लेकिन पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार करके वारदात का पूरा सच उजागर कर दिया। हरिद्वार एसएसपी प्रमेंद्र डोभाल ने उनके अनुसार 24 जून को हरिद्वार के बहादराबाद में हाईवे के किनारे पतंजलि रिसर्च सेंटर के पास एक 13 साल की नाबालिग लड़की का शव बरामद किया, जिसकी शिनाख्त उसके घर वालों ने कर ली है। यह अनोखा मामला यूपी के सोनभद्र का है। यहाँ रायपुर इलाके में तीन बच्चों की मां दुल्हन के लिबास में बाकायदा ढोल नगाड़े और डीजे को बजवाते हुए हाथ में सिंदूर लेकर प्रेमी के घर पहुंच गई। दरअसल ये महिला तीन बच्चों की मां विभा है। विभा बैंड बाजे के साथ अपने प्रेमी संदीप के घर पहुंचती है। वो संदीप से शादी करना चाहती है। विभा ने संदीप पर संगीन इल्जाम लगाते हुए बताया कि संदीप ने शादी का वादा किया था। वह पिछले नौ साल से लगातार उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता रहा। अपनी इस शिकायत को लेकर विभा एक महीने से थाने और एसपी ऑफिस के चक्कर लगा रही है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। पति का घर छोड़कर ढोल नगाड़े के साथ आशिक की दहलीज पर पहुंची विभा ने शादी की मांग की।
कहीं सुनवाई नहीं होने से नाराज प्रेमिका दुल्हन बनकर प्रेमी संदीप के घर पहुँची। ढोल नगाड़े और डीजे समेत दुल्हन को देख ग्रामीणों का जमावड़ा लग गया। पुलिस ने बयान जारी करते हुए कहा है कि इस प्रकरण में थाना प्रभारी रायपुर मौके पर मौजूद है। मामले के निस्तारण का प्रयास किया जा रहा है।
विभा जायसवाल।
यहाँ पे आप बाजे के साथ पहुँचे हैं, क्या मामला है?
बाजे के साथ यह है सर कि हमको नौ साल से संदीप रखे हैं, हमसे विंध्याचल में शादी भी किए हैं और शादी के झांसा दे करके पहले वीडियो एसएमएस बना लिए हैं। और वीडियो बना करके बोले हैं कि तुम्हारे पति को भेजेंगे, तुम्हारे भाई को भेजेंगे, अगर मेरे साथ तुम सोई नहीं तो। अच्छा, करते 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 हम दबाव में उनके साथ ऐसा काम किए और
कई साल हुआ कई साल उनके आपके साथ रहे?
नौ साल हो गया।
अब क्या कर रहे हैं?
अब क्या कह रहे हैं कि हम शादी नहीं करेंगे।
आप शादीशुदा हैं क्या?
हाँ, हम शादीशुदा हैं।
कितने बच्चे हैं?
तीन बच्चे हैं हमारे।
इनसे कब संपर्क हुआ?
इनसे 2015 में संपर्क हुआ।
क्या कहाँ कहाँ आप न्याय की गुहार लगा चुके हैं?
हम गुहार लगाए पहले रायपुर थाने में।
जी।
रायपुर थाने से हमारा कोई सुनवाई नहीं हुआ। थाने वाले सुलह समझौता बुलाए, फिर इन लोग कहें कि हम शादी करेंगे, फिर बीच में घूम गए। फिर हम गए कप्तान सर के में। कप्तान सर हमको इजाज़त दिए कि जाइए कोतवाली, कोतवाली से इजाज़त मिली कि जाइए संदीप के घर। तो वहाँ से फिर हम एप्लीकेशन घूम दिए थाने पर, चौकी पे।
रायपुर थाने में जब एप्लीकेशन दी थी तो क्या आपकी सुनवाई नहीं हुई?
नहीं, सुनवाई यहाँ बिल्कुल नहीं हुई।
क्या आश्वासन मिला यहाँ से?
बस वो पहले आए तो सर बोल दिए कि जाइए, आपके हम कोई मदद नहीं कर सकते हैं। तो सर
मैं करीब कितना दिन हो गया एप्लीकेशन दिए हुए?
ये हो गया करीब नहीं तो सर पच्चीस दिन आया
पच्चीस दिन से अभी आपको दौड़ाया जा रहा है लेकिन न्याय नहीं मिला।
दौड़ाया जा रहा, कोई सुनवाई हमारा कहीं नहीं हो रहा है। हम आप लोग से रिक्वेस्ट है, विनती है कि हमको अन्याय दिया जाए।
क्या आप
क्या आपके आसपास के लोग जानते हैं?
हाँ, हमारे आसपास के लोग अगल बगल वाले सब आए हैं, हैं चल के घर भी देख लीजिए, नहीं कि फर्जी आए हैं। अब
क्या आप अब क्या चाहती हैं?
हम चाहते हैं संदीप जैसे हमारा घर परिवार बसा बसाल तोड़े हैं, वैसे हमारे साथ घर बसाएं, हमसे शादी करें, ये चाहते हैं।
सरकार द्वारा जारी एक नई नियम सूची के अनुसार सीबीएसई और आईसीएसई पाठ्यक्रम वाले सभी निजी स्कूलों को कन्नड़ा को पहली या दूसरी भाषा के रूप में शिक्षा देना अनिवार्य है। सरकार ने कर्नाटक शिक्षा संस्थान अनुमति पत्र जारी करने और नियंत्रण नियम 2015 को सूचित किया, जिसके तहत किसी भी नए स्कूल या मौजूदा स्कूल को सीबीएसई या आईसीएसई से संबद्ध करने के लिए शिक्षा विभाग द्वारा जारी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट एनओसी आवश्यक है। नए नियम कन्नड़ा भाषा सीखने अधिनियम 2015 के साथ मेल खाते हैं, जिसके अनुसार सभी स्कूलों में कन्नड़ा को पहली या दूसरी भाषा के रूप में पढ़ाना अनिवार्य है। 2015 कानून को पहले सिद्धारमैया द्वारा अगुवाई की गई कांग्रेस सरकार ने 2014 में कन्नड़ा या मातृभाषा को शिक्षा के माध्यम के रूप में हटाने के महत्वपूर्ण सुप्रीम कोर्ट के निर्णय की प्रतिक्रिया में बनाया था।
तेलंगाना में स्कूल बस पलटी, कार दुर्घटना में छह घायल। तेलंगाना के हनुमाकोंडा ज़िले के कमलापुर मंडल में पारकला हुजूराबाद मुख्य सड़क पर शुक्रवार सुबह कार से टकराने के बाद स्कूल बस पलट गई, जिसमें छह लोग घायल हुए, जिनमें तीन स्कूल बच्चे भी शामिल हैं। घटना उस समय हुई जब एक तेज रफ्तार कार ने यू टर्न लेते समय बस को टक्कर मार दी। राहगीरों ने तुरंत छात्रों को बचाने के लिए दौड़ लगाई। कुछ छात्रों ने खिड़कियों से कूदकर बस के सामने जाकर खिड़की तोड़कर दूसरे बच्चों को बचाया। इस हादसे में कार लगभग पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई, जबकि 30 छात्रों को लेकर जा रही बस पलट गई, जिसमें कई छात्र घायल हुए। कार में बैठे तीन यात्री गंभीर रूप से घायल हो गए। हैदराबाद में बढ़ती हिंसा, मलकपेट मेट्रो स्टेशन के पास हिस्ट्री शीटर नजफ की हत्या। हैदराबाद में एक चिंताजनक घटना में मलकपेट मेट्रो स्टेशन के पास हिस्ट्री शीटर नजफ की अज्ञात हमलावरों ने बेरहमी से हत्या कर दी। ये घटना चादरघाट पुलिस स्टेशन के अधिकार क्षेत्र में हुई। नजफ की हत्या हाल के दिनों में हैदराबाद में हो रही कई हिंसक घटनाओं का हिस्सा है। शहर के निवासियों में कानून और व्यवस्था की बिगड़ती स्थिति को लेकर बढ़ती चिंता और आक्रोश है। कानून प्रवर्तन एजेंसियों से त्वरित और प्रभावी कार्यवाही की मांग बढ़ रही है ताकि हिंसा की बढ़ती लहर को रोका जा सके और समुदाय में सुरक्षा की भावना बहाल की जा सके। रंगारेड्डी ज़िले के शादनगर में शुक्रवार को एक ग्लास फैक्ट्री में हुए विस्फोट में कम से कम पाँच लोगों की मौत हुई और पंद्रह कर्मचारी घायल हो गए। पुलिस ने बताया कि हैदराबाद से करीब 50 किलोमीटर दूर शादनगर की एक फैक्ट्री में शाम करीब साढ़े चार बजे एक कंप्रेसर टैंक में विस्फोट हुआ। घटना उस वक्त हुई जब मजदूर फैक्ट्री में नियमित काम में व्यस्त थे। विस्फोट के प्रभाव के कारण कई श्रमिकों को गंभीर चोटें आईं, जिनमें हाथ पैर टूटना भी शामिल है। संगारेड्डी ज़िले के पाटन चेरू में शुक्रवार सुबह कचरे के ढेर के पास शौच करने गए एक छह वर्षीय लड़के को आवारा कुत्तों ने मार डाला। बिहार से आए प्रवासी मजदूर दंपति के बेटे विशाल की मौके पर ही मौत हो गई। पाटन चेरू इंस्पेक्टर प्रवीण रेड्डी ने बताया, तीन चार कुत्तों के झुंड ने विशाल पर हमला किया और उसकी गर्दन को चबा डाला। उसके शरीर के अन्य हिस्से में भी गंभीर चोटें हैं। पुलिस ने सीआरपीसी की धारा एक सौ चौहत्तर संदिग्ध मौत के तहत मामला दर्ज किया है। यह हमला इस्नापुर में एक निर्माण स्थल के पास हुआ, जहाँ विशाल के माता पिता काम करते थे। जब कुत्तों ने सुबह साढ़े छह बजे के आसपास विशाल पर हमला किया तो वो अकेला था। उसके माता पिता के वहाँ पहुँचने तक विशाल की मौत हो चुकी थी। सुनीता विलियम्स और अन्य अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री आईएसएस पर रूसी उपग्रह टूटने के कारण शरण लेने को मजबूर। मुंबई नागपुर एक्सप्रेसवे पर गलत दिशा से कार घुसी, भयानक हादसे में सात की मौत।
कर्नाटक में सीबीएसई और आईसीएसई स्कूलों को अब कन्नड़ा को प्रथम या द्वितीय भाषा के रूप में शिक्षा देने की आवश्यकता है। तेलंगाना में स्कूल बस पलटी, कार दुर्घटना में छह घायल। हैदराबाद के पास ग्लास फैक्ट्री में विस्फोट से कम से कम पाँच की मौत, कई घायल।
Sponsored by Exclusio Acrylic. Innovate your living spaces. Nurani Libas. Ready made, textiles, stitching.
अभी के लिए इतना ही। लगातार खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।